जय माँ बगलामुखी। मित्रों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो हमारे youtube channel Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra को आप सब्सक्राइब अवश्य करें। मित्रों, अपने youtube channel में मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि इस वर्ष होलिका दहन 7 मार्च को किया जाएगा तथा रंगों वाली होली 8 मार्च को खेली जाएगी। 27 मार्च 2023 से होलाष्टक प्रारंभ हुए थे, जिनकी समाप्ति 7 मार्च 2023 को हो जाएगी। मित्रों, होलाष्टक में कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए, अन्यथा हमारे जीवन में हानि और दुख की स्थिति बन जाती है। जैसा कि विवाह, नामकरण, गृह प्रवेश, मुहूर्त या फिर कोई नवीन कार्य आप होलाष्टक में प्रारंभ ना करें। ऐसा करने से आपको उस कार्य में हानि हो सकती है तथा आपके जीवन में दुखों का वास हो सकता है। परंतु यह समय तांत्रिक साधनाओं के लिए और सिद्धियां प्राप्त करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण समय होता है। इस समय जो लोग अपने इष्ट की साधना करते हैं या जो लोग अपने जीवन में सिद्धियों को प्राप्त करना चाहते हैं या अपने इष्ट की कृपा को प्रबल करना चाहते हैं, यह एक उत्तम समय है, क्योंकि होलाष्टक का समय बहुत ही शुभ माना जाता है और इस समय यह क्रियाएं बहुत प्रभावी हो जाती हैं। होलिका दहन वाले दिन आप कुछ उपाय करके अपने जीवन में सुख समृद्धि पा सकते हैं, जिससे आपके जीवन के सभी संकट टल सकते हैं। मित्रों, मैं आचार्य प्रदीप भारद्वाज पुनः आपसे विनती करता हूं कि अगर आप मेरे द्वारा बताए इन उपायों को अपने जीवन में अगर आप कर लेते हैं तो इस होली आपको करोड़पति बनने से कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि माँ बगलामुखी की साधना से समस्त संकटों का नाश हो जाता है। माँ के कृपा से, माँ के अनुग्रह से मैं आप लोगों को जो भी उपाय बताऊंगा, इसके करने से आपके जीवन के समस्त विघ्न बाधाएं पूर्णतः समाप्त हो जाएगी, ऐसा मुझे पूर्ण विश्वास है, जिससे आपके जीवन के सभी संकट टल जाएंगे। अगर आपके व्यापार में दिक्कत आ रही है या आपके जीवन में पैसे की कमी बनी हुई है और मुसीबत ने चारों तरफ से आपको घेरा हुआ है, यह चमत्कारी उपाय करके आप अपने जीवन में सुख समृद्धि ला सकते हैं, व्यापारिक क्षेत्र की बाधा दूर कर सकते हैं। बहुत छोटा सा और साधारण सा दिखने वाला यह उपाय आपके जीवन में किसी चमत्कार से कम नहीं होगा। आपने होलिका दहन की अग्नि में सवा मुट्ठी नमक और सवा मुट्ठी पीली सरसों लेकर अपने घर के सभी सदस्यों के ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज सात बार इन चीज़ों को उतारकर अपने संस्थान में, अपनी दुकान में, अपने घरों में, सभी कोनों में आप इस पीली सरसों को और नमक को स्पर्श कराकर आप holika ki agni में अगर इसको डाल देते हैं और इसके पश्चात आप होलिका की तीन परिक्रमा कर लेते हैं, आपके जीवन की सभी परेशानियां समाप्त हो जाएगी, सभी समस्याओं से आपको मुक्ति मिल जाएगी। मित्रों, बहुत चमत्कारी उपाय है। अगर आपके घर में क्लेश की स्थिति बनी हुई है, हर वक्त आपके घर में लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, आपके परिवार में सद्भाव नहीं है, कोई भी व्यक्ति प्रेम से नहीं रहता, बार बार छोटी छोटी बातों को लेकर के आपके घर में लड़ाई हो जाती है। शास्त्रों में कहा गया है कि जिन घरों में क्लेश होता है वहां से मां लक्ष्मी रूठ कर चली जाती है। तो मित्रों, सर्वप्रथम अगर आप चाहते हैं आपके जीवन में सुख समृद्धि का वास हो, आपके घर में धन की कमी ना हो, आपके जीवन में धन की कमी ना हो, आपके जीवन में सभी भौतिक सुविधा आपको प्राप्त होती रहे, तो आपको अपने घर से क्लेश को समाप्त करना होगा। क्योंकि जब तक आपके घर में क्लेश रहेगा तब तक आपके जीवन में आर्थिक तंगी, पैसे की परेशानी, धन की कमी, कारोबार की दिक्कत, अनेकानेक बाधाएं आपके जीवन में आती रहेगी और आपके जीवन में दुख हमेशा ही बनाए रहेगा। मैं गारंटी के साथ इस चीज को कहता हूं कि जब तक आपके जीवन में, आपके घर में क्लेश की स्थिति होगी, आपके जीवन में सुख समृद्धि का वास हो ही नहीं सकता, इस बात में कोई संदेह नहीं है। तो मित्रों, अगर आपके घर में कोई क्लेश की स्थिति बनी हुई है, बार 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 छोटी छोटी बातों पर झगड़ा हो जाता है, तो आपको इस छोटे से उपाय से आपके जीवन में, आपके घर में क्लेश से पूर्णतः मुक्ति हो जाएगी। आप इस उपाय को करके अपने जीवन से, अपने घर से क्लेश से मुक्ति पा सकते हैं। आपको होलिका दहन वाले दिन रात्रि के समय holika ki agni में सवा मुट्ठी जौ का आटा लेकर अपने घर में सभी सदस्यों के ऊपर से पांच बार बार उतार कर उस आटे को आप holika ki agni में स्वाहा कर दीजिए। इसके बाद आप holika ki agni के सात परिक्रमा करके भगवान श्री नारायण से अपने घर में क्लेश मुक्ति के लिए आप प्रार्थना करें। मात्र ऐसा करने से आपके घर से पूर्णतः क्लेश से मुक्ति हो जाएगी तथा आपके जीवन में सुख समृद्धि का वास होगा। आपस में आपके घर के सभी सदस्य प्रेम से रहने लगेंगे। आपके घर में प्रेम और सौहार्द की भावना सभी के मन में स्थित हो जाएगी। आपके जीवन से सभी परेशानियां समाप्त हो जाएगी। मित्रों, अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो और हमारे उन उपाय से आपको लाभ मिल रहा हो तो आप वीडियो पर कमेंट अवश्य करें और हमारे youtube चैनल Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra को आप सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ज्ञानवर्धक वीडियो आपको पुनः प्राप्त हो सके। इसी मनोकामना के साथ जय माँ बगलामुखी, श्री बगलामुखी सर्वदा सहाय।